महापुरुषों, प्यार से कहिए धन निरंकार जी। महापुरुषों, अवनीत दूसरी कक्षा का विद्यार्थी था। पढ़ाई हो या खेल का मैदान, वह सदैव प्रथम रहता था। सभी उसे बहुत प्यार करते थे। अवनीत को बाल संगत में जाना और बाल संतों के साथ मिलकर भजन गाना और जब कभी विचार रखने का अवसर मिले तो कोई ना कोई अपनी बात सुनाना अच्छा लगता था। आज रविवार का दिन था। दिसंबर महीने में अर्धवार्षिक परीक्षा समाप्त हो चुकी थी। आज बाल संगत में सभी बच्चे पहुँचे हुए थे। बाल संगत की इंचार्ज बहन शिक्षा जी ने सभी बच्चों से उनकी परीक्षा के समय हुए नए अनुभवों के बारे में पूछा। सब बच्चे अपनी अपनी बात कह रहे थे कि कैसे सुमिरन करके पेपर दिए, घर से चलने से पहले चरणामृत पीकर जाते थे और घर के महापुरुषों को नमस्कार करके आशीर्वाद लेकर जाते तो मन में पेपर का डर नहीं रहता, आदि आदि। जब अवनीत जी से पूछा गया तो उसने बताया, मैंने इन पेपरों में एक बहुत महत्वपूर्ण बात सीखी कि हमारा सतगुरु कभी हमसे दूर नहीं होता। हम जब इसे याद करते हैं, यह पास ही खड़ा होता है। जैसे मेरा अंग्रेजी का पेपर था, पेपर पढ़ते ही मैं बहुत खुश हुआ कि मुझे तो सारा पेपर ही आता है और हमेशा की तरह इस बार भी पूरे अंक ही मिलेंगे। परंतु जब मैं रिक्त स्थान वाले प्रश्न पर पहुँचा तो एक वाक्य में क्या भरना है समझ में नहीं आ रहा था। मैंने अपने साथ वाले बेंच के ऊपर बैठे दोस्त की ओर अपना रबड़ फेंका ताकि वह मेरी ओर देखे और मैं उससे सहायता ले सकूँ। लेकिन इतने में ही मेरे अध्यापक मेरे पास आकर खड़े हो गए। अब अपने दोस्त से पूछना संभव नहीं था। तभी मुझे याद आया कि सत्संग में कहा जाता है कि सतगुरु सबसे निकट के साथी हैं। यदि सहायता चाहिए तो अपने सतगुरु को पुकारो। गुरु को याद करने से सभी कार्य हो जाते हैं। मैंने उसी समय हाथ जोड़े और सतगुरु को पुकारना आरंभ कर दिया। क्या देखता हूँ कि बाबा जी मेरे सामने खड़े मुस्कुरा रहे हैं। जब मैंने बाबा जी की ओर देखा तो बाबा जी ने कहा, अवनीत, क्या बात है, क्यों घबरा रहा है? मैंने बाबा जी को बताया कि हुजूर, इस वाक्य में क्या भरना है, मैं भूल गया हूँ। बाबा जी ने फरमाया, पांचों वाक्य दोबारा पढ़। जब मैं पढ़ता हुआ वहाँ पहुँचा तो मुझे एकदम याद आ गया कि इस रिक्त स्थान पर कौन सा शब्द भरना है। मेरे चेहरे पर अब मुस्कान थी। मैंने सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का धन्यवाद भी किया और कहा, बाबा जी आपने पहले क्यों नहीं बताया? तो बाबा जी बोले, अवनीत, मैं तो तेरे पास ही था, परंतु पहले तूने मेरे से नहीं बल्कि अपने दोस्त से सहायता लेनी चाहिए थी। तूने जैसे ही मुझे पुकारा मैं पहुंच गया। इतना कहकर बाबा जी अदृश्य हो गए। अवनीत की बात सभी बाल संतों को सीख दे गई कि इधर उधर के सहारे लेने से अच्छा है अपने सतगुरु का सहारा ले। गुरु निरंकार से ही प्रकट होकर अपने भक्तों की सहायता करता है। सत्य है, गुरु सदा हमारे पास होता है। अवनीत की बात सुनकर सभी बच्चों ने संकल्प लिया और साथ ही प्रार्थना भी की, हे दातार, हमें यह बात जीवन भर याद रहे कि केवल आप ही एक ऐसे सच्चे साथी हैं जो धूप हो या छाँव, मंगल हो या जंगल, हर समय अपना आशीर्वाद हमें देते हैं। महापुरुषों, प्यार से कहिए धन निरंकार जी।